तो आप प्रधानमंत्री को सुन रहे थे लिकिन इसी बेच एक बड़ी खबर आ रहे है हातरत सासे से जुड़ी इस वक्ती बहुत बड़ी खबर है SIT रिपोर्ट के बाद CM योगी ने बहुत बड़ा अक्शन लिया है SDM, CEO, अतैसिलदार समेच 6 ओफिसर्स निलम्वित कर दिये गाए है साजिश्च से इंकार नहीं गहन जाज की जरूरत है रिपोर्ट में इस बात को कहा गया है आज़ुको की लापरवाई से हातरत साथा हुआ ये भी रिपोर्ट में लिखा हुआ है भीड को आमंतरन देकर नहीं किया गया था परियाप्त इंतजाम ये भी रिपोर्ट में लिखा गया है तो जो रिपोर्ट SIT की है अब SIT की रिपोर्ट के अनुसार आज जब CM योगी को रिपोर्ट दी गाई उसके बाद CM योगी ने बड़ा एक्शन लिया है साजिस से इंकार नहीं जाज की बाद जरूर इसमें कही गई है आज को की लापरवाई से हाथरत हाथसा हुआ और कहीं ना कहीं भीड को आमंतरन देकर नहीं परियाप्त इंतजाम किये गए थे इस बात का जिकर भी इस SIT की रिपोर्ट में है तो एक बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जैसे ही यह हादसा हुआ SIT का गठन किया गया था Special Investigation Team जो पूरे मामले को लेकर जाज परताल कर रही थी और कल प्रिशासन को रिपोर्ट सौपी गई थी आज मुक्यमंतर योगी आदितिनाथ के सामने इस रिपोर्ट को पेश क्या गया जो बड़ी बाते निकल कर सामने आई है इस रिपोर्ट की वो हम आपको बता रहे हैं सबसे पहले ये कि एक बड़ा एक्शन लेते हुए छे ओफिसर निलंबित कर दिये गए है साजिश से इनकार नहीं है सीएम ने कहा था कि साजिश है या फिर हादसा इसकी जवाच की जाए गया रिपोर्ट पे ये सामने आया कि साजिश से एसाइटी की टीम ने इनकार नहीं किया और कहा कि गहन जवाच की ज़रूरत है इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि आयोजकों की लापरवाही से हातरस हादसा हुआ जितनी बड़ी संख्या में लोगों को इन्विटेशन दिया गया था बुलाया गया था या जो लोग पहुचे हुए थे उतने परियाप्त इंतजाम नहीं किये गए थे और भीड को आमंतरन दे कर परियाप्त इंतजाम नहीं किये गए ये इसका एक सबसे बड़ा फैक्टर निकल कर सामने आया जिसके चलते ही हादसा हुआ तो मीडिया भी लगातार यही कहती रही वो भी अपने रिपोर्ट में यही कहती रही कि किस तरह से हादसा हुआ वहाँ पर यह कहा गया था पचास ज़ार लोग बुलाए गए हैं लेकिन उससे जादा लोग वहाँ पर पहुँच गए और इसके बाद इतनी बड़ी घटना इतनी बड़ी भगदर वहाँ पर मची जिसमें की इतने लोगों की जान चली गए की रिपोर्ट सामने रख दी गाई है तो सीम ने एक बड़ा एक्शन लिया है बिल्कुल जाहिड सी बात है कि हाद्थरस में जो हादसा हुआ उसके तुरंद बाद मुक्हमंत्री योगी आयतनाथ ने अपने सभी अफसरों को ततकाल वहाँ जाने की निर्देश दिये सच्छी उसे लगा कर डीजेपी को मौके पर भेजा खुद मुक्हमंत्री योगी आयतनाथ भी वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने सीधे तोर पर कहा जो कि जो भी इस हादसे का जिम्मेदार है उस पर कारवाई की जाएगी और सक कारवाई की जाएगी अब कारवाईों क सीओ है तैसील दार है इनको वाकायदा निलंबित कर दिया गया है समय च्छे अधिकारी निलंबित किये गये हैं वहीं अगर बात की जाए इस रिपोर्ट की तो इस रिपोर्ट में जो सामने आया है तथे की जो दो सदसी एसाइटी की टीम थी मौके पर उनोंने इस थली न हो, CEO हो, तहसीलदार हो, इनके समेट 6 लोगों पर कारवाई की गई है, इनको निलंबित कर दिया गया है, वहीं इस पूरे मामले में किसी भी साजिस से इनकार नहीं किया जा सकता है, साइटी ने सीधे तवर पर अपनी रिपोर्ट में यह भी बात लिखी है, आयोजकों ने जो आयोजन कराया, उसमें जो संख्या थी, उससे कई गुना लोग जादा आ गए, यानि कि जो परमिसन ली, वो कम की लिए और लोग जादा पहुँच गए, और इसमें कहीं न कहीं इस पूरी रिपोर्ट में आयोजकों को मुक्रूप से जिम्धार ठेराया गया है, और बात भी यही है, कि जो एक इतने बड़े इस तरपर आयोजन हुआ, उसमें जो संख्या थी, वो इतनी बड़ी संख्या, इतन राज्यो सरकार की तरफ से की जा रही है? इतने बड़ी संख्या में लोगों के बयान लिये है, जो इस पूरी विवस्ता में सामिल रही है, और इसके अलावा, जो मीडिया कटिंग, जो अकबारों की कटिंग थी, उनको भी संख्यान में लिया, और उसकी बकादा पुष्टी की, स्थली निरिच्छड किया, लोगों से बाचीत की, उसमें इस बात की पुष्टी हुई, कि किसी भी साजिस से भी इंकार नहीं किया कादा सकता है, यानि कि यह जो घटना है, यह जो हाधसा हुआ है हात्रस में, इसमें साजिस भी सामिल है, साजिस में भी लोग सामिल है, उसकी भी परतालब की जाएगी, संके साजिशी बात हो रहे हैं हलाकी हम आपको बता दे जो अभी आपने खबर दी कि अधिकारियों पर गाज गिरी है अधिकारियों को उनको हटाया गया है लेकिन इस पूरे मामने में जो आयो जख है और खास तोर पर बार बार बाबा को लेकर जो सवाल उट रहे थे तो क्या आप जब ये SIT की रिपोर्ट सामने रख दी गई है मुक्यमंत्री में इस पर संग्यान ले लिया है बड़ी कारवाई की गई है तो इसके बाद हम ये मान के चले कि अब बाबा को पुछताष के लिए बुलाए जाएगा इसमीं सीधे ताओर पर ये बात भी लिखी हुई है कि जो वहाँ पर लोग इतने ज़्यादा बड़ी संख्या में कठे हुए आयज़ुकों ने इसकी सूचरा प्रसासन को नहीं दी प्रसासन से जो परमीसन ली वो करम संख्या को ली और लोग कई गुना ज़ादा पहुच गए तो ऐसे में प्रसासन को अंधेरे में रखा गया है उजकों की तरफ से इसको लेकर भी अब SIT की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है SIT की रिपोर्ट में जो इस्थानी प्रसासन है उसकी भी जवाद देही तै की गई है उन पर भी कारवाई की गई है चाहे वो इस्थानी सीओ हो SDM हो तहसीलदार हो उनको बकादा निलंबित कर दिया गया है इसे 6 लोग निलंबित किये गए हैं सरकारी लोग तो मुकमंत्री योगिया इतनात ने इस पूरे मामने में जहां सक कारवाई सुरू कर दी है लोगों पर एकसर सुरू हो गया है तो आप बाबा पर भी जो उनकी भूमिका है उसको लेकर भी बाबा से भी पुस्ताच होगी और इसमें सीधे तोर पर सरकार की तरफ से बेजा जाएगा सक कारवाई होगी लोगों के बयान लिये जाएंगे आयोजक मंडल में और जो लोग सामिल हुए है उन तक भी आप पर सासन पहुंचेगा मुक के रूप से जो इस साइटी की रिपोर्ट में सामने आया है जो सरकारी अधिकारी विभागे कारवाई हो गई है उनको ललंबित कर दिया गया है लेकिन क्या अब इन पर भी रिपोर्ट दर्ज होगी न अधिकारियों पर कि क्या किसी तरह से एफ इयार दर्ज होगी क्या इन पर यसे विभागे कारवाई ही होगी इसको लेकर कोई रेकी जाए तो उन पर अब निलंबन की गाज गिर गई ए चाहें वो SDM हो तहसीलदार हो या फिर स्थानी सिओं उनको निलंबित कर दिया गया है भी जारी रहेंगे और इसमें जो भी लोग सामिल है उन पर भी सक कारवाई सुरू होगी उनको जेल भेजा जाएगा और जो आयोजकों की भूमिकावर सबसे जो खास बात है साजिस की बात भी इस रिपोर्ट में कही गई है यह सबसे बड़ा बिंदू है इस रिपोर्ट का कि आखिर कौन वो लोग हैं जो इस साजिस में सामिल हैं ऐसे लोगों पर भी अब सकती सुरू होगी जल्द ही बड़ी कारवाईयां हाथरस के इस हाथ से की घटना में देखने को मिलेंगी मुक्यमंत्री योगिया इतना सीधे नजर बनाये हुए हैं अब सरों से लगातार बाबा के वकील एपी सिंग जो बात कहे रहे थे क्या उस तमाम साजिशों को भी देखा जाएगा क्योंकि साजिश वर्ड एसाइटी ने डाला है कि हो सकता है किसे तरह कि साजिश हो और एपी सिंग जो की बाबा के वकील है वो भी इस बात की आशुनका जता चुके हैं संकेर बिल्कल जाहर सी बात है कि साजिश की जो बात है ये सुरुआत से ही सामने आ रही थी और ये अब एसाइटी की रिपोर्ट में भी सामने आई है तो उस साजिश में कौन-कौन वो लोग सामिल थे उन पर भी कारवाईया होंगी उनके सब के चेहरे बेनकाब होंगे वो सामन प्रटाल की जा रहा है याला कि साइटी की रिपोर्ट बड़ी विस्त्रत रिपोर्ट है इसमें हर बिंदू की बहतर तरीके से पट्ाल की गई है सभी से बाकायदा इक्वů लूनकोर पर पहुचे उनके लोगों के बयान नोट किए तो इस पूरे मामले के जब ब़िस्तरत अब देखे बहुत सारे लोगों की मन में सवाल था कि बाबा के खिलाफ F.I.R. दर्ज क्यों नहीं की गई है अब जानकारी ये भी सामने आ रही है कि बाबा के नाम का जिक्र इस रेपोर्ट में नहीं है इसको लेकर जरा क्लियर कीजिए कि क्या बाबा का नाम भी इसमें दर् की अगर बात की जाए तो ऐसा कुछ इस रेपोर्ट में नहीं है लेकिन रेपोर्ट में जो परताल की गई जो रिपोर्ट के बिंदू है उसमें मुख रूप से जिम्मेदार आयोजक मंडल को मना गया है उसमें आयोजकों में जो जो लोग भी सामिल थे उन सबकी भूमिका जो भी इस पूरे मामले में थी वो सामने आ चुकी है और उन पर भी कारवाईयां सुरू हो चुकी है और रह गई बात बाबा की तो बाबा की जो भूमिका है उस पर जात जारी है ऐसा नहीं है कि बाबा बक्से गए हैं पुक मंत्री योगिया इतना आपने सीधे तरपर न लोग वहाँ पर पहुंचे थे लेकिन अब तक बाबा से किसी तरह की कोई पूछताच नहीं हुई है सारा ठीकरा आईज को पर पोड़ दिया गया है अब जब SIT की रिपोर्ट आई है उसमें भी आयोजको का जिकर है अधिकारियों पर गाज गर गई है लेकिन बाबा का व में सामिल लोग हो उन सब तक टीमें पहुंचेंगी और उनकी सब की भूमिका तैकी जाएगी अगर वो इस पूरे मामले में दोसी है उन पर कारवाई भी होगी सीधे तोर पर यह इस रिपोर्ट में इसका जिकर भी है कि मुख्य रूप से जिम्मेदारी आयोजको की है तो उन्होंने सक्ट से सक्ट कारवाई की निर्देश दिये थे मौके पर अफसरों को भेजा था खुद भी मौके पर गए और लगा तार मुक्वंत्री योगिया इतनात ने अफसरों से भी कहा और सीधे तोर पर नोने भयान भी दिया कि किसी को भी बखसा नहीं आ जाएगा को कॐसरा की वचनि तार्वाई की वज़ाए हो दर्सी वबस्था के तहत कारवाई होगी यही वो वज़่ changes इस पूरे मामले में जो SIT की टीम दो सदस्य टीम थी टीम ने विस्तरजात की है सौ से जादा लोगों से पूस्ताच की है बाचीत की है उनके बयान दर्ज की है और एक विस्तरत रिपोर्ट तयार की है उसमें सभी बिंदों का जिक्र है उसमें जो भी और ऐसे बिंदों का जिक्र है जिनके बाकादा तत्थ भी मौझूद है यानि कि बिना तत्थ के आधार पर मौखिक ये रिपोर्ट में कोई भी बात मौखिक नहीं है सभी तत्थात्मक बाते हैं चाहे उनके बैग्यानिक या बयान के आधार पर हो सभी मजबूती से सभी को आधार बनाते हुए रिपोर्ट तयार की है और इसमें इस रिपोर्ट में जहां मुट किरूप से आलजपोपो जिम्मदा ठराया ही गया है लेकिन ये बताये चुकी बाद बाबा की बार घूम फिरकर बाबा पर आ जाती है सभी का नाम नहीं है बाबा का नाम है बाबा का वहाँ पर पूरा प्रवचन चल रहा था बाबा के बाबा से निकलने के बाद भगदर मचा लेकिन बाबा का नाम कहीं दिखाई नहीं दे रहा है ऐसे में कुछ पता चल पाया है कि बाबा है कहां अगर पूछता चुन से कि तरफ से और उसमें जो एक महत्मूर बिंदू है वो है कि मुख्य रूप से पूरे मामले की जिम्मदारी जो आयोजक मंडल था उसकी रिपोर्ट पर सामने आई है और जो इस्थानी प्रसासन है उसकी भी जबाब देही के लिए सीधे तौपर कि उसको भी नकारा नहीं जा सकता है यही वो वज़य है कि जो प्रसासन है वो अफसर निलंबित भी कर दिये गए हैं एस्डियम तहसीलदार सीओ समें च्छे अफसर निलंबित किये गए हैं और वही दूसरी तरफ आप बात रह गए कहना कि साजिश है यही सो और भी संकेत देता है दूसरी तरफ बाब बिन्दू नहीं है लेकिन जरूर है कि घटना जो बिंदू दिया गया है कि यह घटना साजिस का हिस्ता भी हो सकती है जब भजान दर्च किये गए हैं उस आधार पर अब यह द्हाए बढ़ाए जाएगी कि कि आ business है कौन लोग सा मिरल है चाहर क्या वो बाबा के लोग या बाबा के खिलाव के लोग थे या फिर सरकार को बदनाम करने वाले लोग थे इन सभी बिंदों की आप पड़ताल होगी दरसल जो जांच होती है SIT की वो जो प्रात्मिक उस पूरी घटना से संबंदित जांच रिपोर्ट है वो पहुट चुकी है